Welcome to Oxford Junior English Translation by Professor R.K. Sinha course. We will solve 201 Hindi to English translation exercises in this course. If you want to solve all exercises, then contact 9051378712. Oxford Junior English Translation Exercise 160 of 201 Translate into Hindi. अब देखिए ये जो एक्सरसाइज है इसमें आपको इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना है। तो सबसे पहले ये सारा इंग्लिश सेंटेंस है, वीडियो को पॉज करके आपको पहले हिंदी में इसको ट्रांसलेट करना है, ठीक है। उसके बाद अभी मैं संग संग आपको आंसर बताते जाऊंगा, आप मिलाइएगा। खुद से प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप ये सोचते हैं कि सिर्फ वीडियो देखने से आप सीख जाएंगे तो ऐसी कोई बात नहीं है, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ठीक है। वीडियो को आगे पीछे करके पॉज करके पहले पूरा आंसर कर लीजिए हिंदी में। आइए मैं आपको अब इसका आंसर बताता हूँ, ठीक है। एक एक करके आप मिलाइए। My pen has been stolen, मेरी कलम चोरी हो गई है। Somebody has stolen my pen, किसी ने मेरी कलम चुरा ली है। You will be taught by this girl, तुम इस लड़की के द्वारा पढ़ाए जाओगे। This girl will teach you, यह लड़की तुम्हें पढ़ाएगी। A radio was repaired by my brother, एक रेडियो मेरे भाई के द्वारा मरम्मत किया जा रहा था। My brother was repairing the radio, मेरा भाई रेडियो मरम्मत कर रहा था। The snake was killed by two boys, सांप दो लड़कों द्वारा मारा गया था। Two boys killed a snake, दो लड़कों ने एक सांप मारा। This window has been broken by the boys, यह खिड़की लड़कों द्वारा तोड़ी गई है। The boys have broken this window, लड़कों ने इस खिड़की को तोड़ा है। Shyam is being beaten by Ram, Shyam Ram के द्वारा पीटा जा रहा है। Ram is beating Shyam, Ram is beating Shyam, Ram Shyam को पीट रहा है। The field is ploughed by Ram, Ram के द्वारा खेत जोता जा रहा है। Ram ploughs the field, Ram खेत जोतता है।